कुछ ही देर पहले यह जानकारी हाथ लगी है कि फिल्म Sanju की एक फीमेल क्रू मेंबर ने डायरेक्टर Rajkumar Hirani के ऊपर सेक्सुअल हरासमेंट का आरोप लगाया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि महिला के साथ लगातार 6 महीने तक Rajkumar Hirani ने अभद्रता की। जब पोर्टल ने डायरेक्टर के वकील से इस बारे में सफाई मांगी तो उन्होंने ईमेल के माध्यम से इन आरोपों से इनकार कर दिया। इसके बाद अब खुद डायरेक्टर Rajkumar Hirani ने एक स्टेटमेंट जारी कर अपनी बात रखी है। Rajkumar Hirani के अनुसार यह सब केवल समाज में उनका नाम खराब करने की साजिश है। Rajkumar Hirani ने स्टेटमेंट के अनुसार लिखा है, 2 महीने पहले जब मुझे पता चला कि मेरे ऊपर ऐसे आरोप लगाए गए हैं तो मैं खुद चौंक गया। मैंने खुद सुझाव दिया कि इस पूरे मसले को किसी लीगल बॉडी या फिर किसी कमेटी के पास लेकर जाना चाहिए, लेकिन उसकी जगह मीडिया का सहारा लिया गया है। मैं पूरी शक्ति के साथ इन आरोपों को गलत करार देता हूँ और इसे एक साजिश का हिस्सा बताता हूँ। यह केवल मेरी इमेज खराब करने की कोशिश है। Rajkumar Hirani को लेकर जैसे ही यह खबर मीडिया में आई, वैसे ही सिनेमा प्रेमी दंग रह गए। हर कोई ट्विटर पर अपने अपने विचार साझा करने लगे। लोगों को भरोसा ही नहीं हुआ कि भावनात्मक फिल्में बनाने वाले डायरेक्टर किसी महिला के साथ ऐसी अभद्रता कर सकता है।